नमस्कार दोस्तों, COVID ने काम कितना असान कर दिया है कि आप लोग वाइरस, वेक्सिनेशन, एंटिबॉडी, प्रिवेंशन, कितनी असानी से समझने लगे हैं। चलिए आज HPV की बात करते हैं। जी हाँ, human papilloma virus, एक family जिसके करीब 200 सदस्य हैं और जो male, female दोनों में पाया जाता है, उनके genital area में पाया जाता है। कहां से आता है आपके बाडी में? ये first time आपकी बाडी में एंटर करता है, first physical relationship के साथ। सब में mandatory है, पहले एंटर करता है, मतलब acquisition, फिर आपके genital area में persist करता है, persistence, third invasion and then lesion, four stages हैं। लेकिन यदि आपने इसको acquisition के पहले रोक लिया, entry point के पहले रोक लिया, या acquisition और persistence को तो पकड़ लिया, तो ये आगे नहीं बढ़ता है। इन्वेट नहीं करेगा, लीजन नहीं देगा, तो हम इसको क्यों ना बढ़ने दें, क्यों ना इन्वेट करने दें, क्यों ना लीजन बनाने दें। अरे रुकिये, ये male female दोनों में परिशानी खड़ी कर देता है, कैसी परिशानिया? चलिए female की बात करते हैं, फीमेल में, cancer cervix, cancer vagina, cancer vulva, male की बात करें, तो cancer penis, दोनों की बात करें, तो cancer of anorectal area, गटपाई, lower portion, cancer, oropharyngeal area, oral cavity, ये तो cancer हो गया, ये तो benign भी नहीं छोड़ता, warts, जी हाँ, genital area में होने वाले warts, male female दोनों में, उसके लिए भी irresponsible है, और जानते हैं, सबसे आश्यर जनक बात ये है, कि इसकी relationship, इन सब चीजों के साथ में, cancers के साथ में और warts के साथ में scientifically proven है, अब सोचिए, यदि हम इसकी entry होने से पहले ही इसको रोक लें, prevent कर दें, तो क्या होगा, क्या हम इन बिमारियों से अपने को बचा पाएंगे, जी हाँ, यदि इसका कोई vaccine हो, जो इसकी entry से पहले ही आप ले लें, और पहले का मतलब क्या हुआ, first physical relationship होने से पहले यदि दे दिया जाए, तो इसकी entry को check कर सकते हैं, ये इसलिए जरूरी है, कि यदि हम उसके बाद में इसको देते हैं, तो ये जो पहले से HPV है, या जो strains बाद में आपको infect करते हैं, उस पर effective नहीं होगा, ठीक है, और ये vaccine सन 2006 से हमें मालूम है, और अभी तक उसको routine schedule में नहीं ला पाए, कब दे इसको, इसे हमें देना चाहिए 9 से 13 साल की उम्रवाली बच्चियों को, World Health Organization के अनुसार, यदि हम बच्चियों के 9th birthday के बाद और 15th birthday होने से पहले देते हैं, तो हमें इनकी 2 खुराक देनी पड़ेगी, जो की समझिये एक लगी, उसके 6 महीने बाद दूसरी लगेगी, यदि दोनों के बीच का अंतराल 5 महीने से कम होगा, तो 3 खुराक लगेगी, यदि आप 15 साल के बाद लेना चाहते हैं, तो 15 साल के बाद भी आप ले सकते हैं, रिकमंडेड है, लेकिन उसकी efficiency कम हो जाती है, क्योंकि तब तक आपका physical relationship हो जाएगा, ऐसा assumed है, तो आप जब vaccine लेते हैं, तो उसकी efficacy उसके लिए effect होगी, एक बात और याद रखिए, यह जो vaccines हैं, यह उन strains के against बनाए गए हैं, जिनको एक ideological factor, cancers और wards के लिए पाया गया है, यदि मैं आपको number बताओं, तो 6, 11, 16, 18, 31, 33, 45, 52, 58, 9 हैं, देखिए, अब चलते हैं, अधि 9 strains के against vaccine हैं, तो आप उसको क्या बोलेंगे, nanovalent, जो की इंडिया में मिलता ही नहीं है, confusion दूर हुआ, वो केवल US में मिलता है, और वहाँ पर केवल nanovalent ही लगाया जाता है, हमारे यहां मिलता है, bivalent, जिसमें दो strains है, 16 और 18, जो सीधे carcinoma cervix से related है, दूसरा मिलता है, quadrivalent, मतलब 4 strains के against काम करेगा, तो वो 6, 11, 16, 18, 6, 11 strain for what, 16, 18 for cancer cervix, इनकी खुराद WHO schedule के हिसाब से दी जाती है, आप देखिए, 2017 तर केवल 71 countries ने इस vaccine को अपने adolescent vaccine schedule में शामिल किया, हमारे यहां भी कोई national immunization program में ये included नहीं है, जबकि हम ये जानते हैं कि ये carcinoma cervix को 70% prevent कर सकता है, anorectal cancer को 80% prevent कर सकता है, और oropharyngeal cancer को 90% prevent करता है, आईए, हम भी चलें और इसको लगवाएं, अपनी बेटी, अपनी बहन, अपनी friend, अपनी पत्नी, हमें क्या दिक्कते आ रही हैं, इसे हम नहीं लगवा पा रहे हैं, इसके लिए क्या challenges हैं, इसके challenges ये हैं कि एक बच्ची अपना decision खुद नहीं ले सकती है, inhibitions हैं, एक taboo है कि ये sexual activity से connected है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं सोचती हूँ, यदि schools एक medium का का काम करें, एक weekal का का काम करें, और आगे आएं, तो शायद हमारे देश में भी इस vaccination का percentage, हम more than 90% कर पाएंगे, मेरी आप से यही request है कि प्लीज, आपके अडोस-पडोस, आपके घर, आपकी family में, जो भी इसके लिए eligible है, उसको ये लगवाएं, डॉक्टर की सलहा से लगेगा, हॉस्पिटल में लगेगा, ट्रेंड स्टाफ आपको लगाएगा, इसका कोई खास reaction नहीं होता है, इंट्रा मस्कूलर अपर आम में लगता है, डिल्टॉइड में लगता है, जैसे किसी भी injection के साथ हलका सा पेन होता है, या हलकी सी swelling हो सकती है, बस उतना ही होता है, पर इसको हमेशा डॉक्टर की prescription पर लिखवाए, डोजेज की डेट तय कराए और एक trained staff से लगवाए, अपना और अपने बच्चों का खुद का भविश्य सुरक्षित रखें, ये जानते वे कि यदि आप 9 से 15 साल के बीच में लगवाती हैं, तो protection efficiency कहीं ज्यादा है, यदि उसके बाद आप लगवाती है, recommendation तो 45 years तक का है, तो उसकी efficacy उतने ही उसी अनुपात में कम होती जाती है, तो देर करने की जरूरत क्या है, आईए चले, आज लगवाते हैं हम HPV vaccination, thank you.